हम सीधे रुख करते हैं एबीपी न्यूज संवाददाता आशीष कुमार सिंह इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आशीष, विदेश मंत्रालय का यह बयान, लेकिन इंतजार अब चीन के बयान के लिए की जा रही है। कब तक चीन की तरफ से बयान आ सकता है?
देखिए रोमाना, सबसे पहले मैं अपडेट कर दूं, मैं रॉयटर्स इंडिया का ट्विटर हैंडल देख रहा हूं और इसमें चीन की प्रतिक्रिया आनी शुरू हो गई है। चीन ने अपने तरफ से ये जानकारी दी है, चीन के फॉरेन मिनिस्ट्री का ये रिस्पॉन्स आ रहा है जिसको मैं पढ़ के आपको बताता हूं। China foreign ministry says Chinese forces will continue to patrol in Doklam region. दूसरा मैं आपको बताऊं, जो चीन की फॉरेन मिनिस्ट्री की तरफ से अभी रिस्पॉन्स आया है, Indian forces have already withdrawn to the Indian side of the border. यानी ये दो अभी अभी जस्ट इन हम कह सकते हैं, अभी अभी रिस्पॉन्स रॉयटर्स की तरफ से, चीनी विदेश मंत्रालय की तरफ से जानकारी दी जा रही है कि चीन जो कॉन्टोर्स हैं, जो अग्रीमेंट हुए हैं भारत और चीन के बीच, जो हमें भी सरकार के उच्च सूत्रों की तरफ से ये जानकारी दी गई कि ये दोनों की ही तरफ से आपसी सहमति के साथ ये किया गया एक दूसरे की फोर्सेस को पीछे खींचने का।
जी।
उसमें चीन की विदेश मंत्रालय की तरफ से जो बयान आ रहा है उसमें कहा जा रहा है कि भारत की फोर्सेस पहले ही पीछे हट चुकी हैं और संभवतः अब चीन की फोर्सेस अपने आप को वापस, अपनी टुकड़ियों को वापस ले रही है। लेकिन बड़ी बात यह कि सहमति ये बनी है कि उस जगह की पेट्रोलिंग चीन की फोर्सेस अभी भी करती रहेंगी, यानी सड़क नहीं बनाएंगी, वहां पर उनका इंट्रूजन नहीं होगा। जो विवाद था वो सुलझ गया है दोनों पक्षों द्वारा, लेकिन चीन की तरफ से पेट्रोलिंग अभी भी वहां रहेगी। और मुझे ऐसा लगता है कि इसके मायने ये जरूर हैं, जो कि भारतीय सेना की तरफ से भी मुझे लगता है कुछ देर में स्पष्ट कर दिया जाएगा कि भारतीय सेना की टुकड़ियां भी संभवतः इस जगह की पेट्रोलिंग जरूर करेंगी। लेकिन एक बड़ा अचीवमेंट जरूर है कि दोनों ही देशों ने मिलकर इस बात पर एक दूसरे के साथ सहमति बना ली है कि दोनों अपनी फोर्सेस को वापस खींच लें।
आशीष कुमार सिंह, जो गतिरोध बना हुआ था, आप बता रहे हैं कि वो गतिरोध तो यहां पर यकीनन खत्म हुआ है और इसी लिहाज से कूटनीतिक सफलता मिली है। लेकिन एक बार फिर से जरा आप बता पाएं कि ये बड़ा बयान जो चीन की तरफ से जारी किया गया है, इसके मायने क्या हैं आशीष?
देखिए, यही मैं आपको बता रहा था रोमाना कि कुछ देर पहले सरकार के उच्च सूत्रों की तरफ से हमें जानकारी दी गई कि डिटेल्स अवेटेड हैं, यानी कि ये जो समझौता हुआ है इसके अभी और कुछ डिटेल्स आने बाकी हैं और मुझे लगता है वो डिटेल्स अब चीन के विदेश मंत्रालय की तरफ से स्पष्ट तौर पर सामने रखे जा रहे हैं। यानी टेबल पे जो नेगोशिएशन हुआ है उसमें ये जरूर तय हुआ है कि पेट्रोलिंग उस जगह की चलती रहेगी। समझौता ये हो गया है कि दोनों ही पक्ष अपने फोर्सेस को वापस बुला लें। भारत ने अपने फोर्सेस वापस बुला लिए हैं जो एडिशनल ट्रूप्स क्रॉस करके गई थी भूटान की आर्मी की मदद करने के लिए, चीन को वहां पर रोकने के लिए।
जी।
चीन अपनी सेना को वापस बुला लेगा, लेकिन इस विवादित जगह की पेट्रोलिंग दोनों ही पक्षों की तरफ से अभी भी जारी रहेगी।
आप रहिए आशीष हमारे साथ। इस वक्त की बड़ी खबर आशीष बता रहे हैं कि जो चीन की तरफ से बयान जारी किया गया है उसमें बताया गया है कि सेना जो है वो विड्रॉ की जाएगी, वापस बुलाई जाएगी, लेकिन उस इलाके की पेट्रोलिंग अभी जारी रहेगी। अब इंतजार इस बात का कि भारतीय सेना की तरफ से इस सिलसिले में और क्या जानकारी दी जाती है। फिलहाल सीधे आपको न्यूज रूम लिए चलते हैं नेहा के पास।
रोमाना, शुक्रिया आपका। ट्विटर पर अब लगातार जो है कई प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। अभी देखिए पीपल्स डेली चाइना की तरफ से ये जो पहली प्रतिक्रिया आई है ये देख लीजिए, China India agree to end over two month long stand off in Doklam. यानी पीपल्स डेली चाइना की तरफ से कहा जा रहा है भारत और चीन दोनों ने दो महीने लंबे डोकलाम के विवाद को खत्म करने पर सहमति जता दी है। China confirms India has withdrawn its troops. China इस बात को कंफर्म करता है कि भारत ने अपने सैनिक विवादित डोकलाम से पीछे हटा लिए हैं। ये पीपल्स डेली चाइना की तरफ से पहली प्रतिक्रिया आई है जिसमें चाइना इंडिया दोनों ने ये बात मान ली है कि दो महीने के डोकलाम के विवाद को खत्म करेंगे और चाइना इस बात को कंफर्म कर रहा है, पुष्टि कर रहा है इसकी कि भारत ने अपने ट्रूप्स, अपने सैनिक विवादित डोकलाम से हटा लिए हैं। तो ये एक बड़ी प्रतिक्रिया जो है ये आई है। इसके अलावा और भी रॉयटर्स की तरफ से भी प्रतिक्रियाएं जो हैं वो लगातार इधर आ रही हैं। रॉयटर्स इंडिया की तरफ से जो प्रतिक्रिया आ रही है वो ये है कि उसमें कहा जा रहा है कि China foreign ministry says Chinese forces will continue to patrol in Doklam region. तो ये भी एक बड़ी जानकारी मिल रही है कि चाइना की फॉरेन मिनिस्ट्री कह रही है रॉयटर्स इंडिया के हवाले से कि चाइना की जो फोर्सेस हैं वो लगातार डोकलाम रीजन में पेट्रोलिंग करती रहेंगी। तो ये दो बड़ी जानकारियां मिल रही हैं। एक तरफ पीपल्स डेली चाइना से ये कहा जा रहा है उनके हवाले से रोमाना कि भारत ने ये मान लिया है कि वो अपने ट्रूप्स डोकलाम से हटाएगा और दूसरी तरफ रॉयटर्स इंडिया के हवाले से खबर आ रही है कि जो चीन के ट्रूप्स हैं वो डोकलाम के रीजन में पेट्रोलिंग करते रहेंगे। अब इन बयानों के बीच क्या कोई आधिकारिक बयान चीन की सरकार की तरफ से सामने आता है, इस पर वाकई में सबकी नजर लगी रहेगी क्योंकि भारत के विदेश मंत्रालय ने बयान जारी करके अपना स्टैंड साफ किया है। रोमाना।
बिल्कुल, तो अभी इंतजार इस बात का है कि चीन की तरफ से औपचारिक बयान जारी किया जाए। फिलहाल आशीष कुमार सिंह हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। तो आशीष, इसका मतलब क्या समझा जाए, क्योंकि चीन की तरफ से कहा जा रहा है कि भारत जो है उसके ट्रूप्स पीछे हटना शुरू हो चुके हैं और ये स्टैंड ऑफ खत्म, लेकिन चीन की सेना पेट्रोलिंग करती रहेगी इस डोकलाम इलाके में।
देखिए, मुझे लगता है चीन की जो विदेश मंत्रालय है वो अपना रोमाना पर्सपेक्टिव दे रही है। समझौता ये तो कतई हो ही नहीं सकता कि सिर्फ चीन उस जगह की पेट्रोलिंग करे और भारत उस जगह की पेट्रोलिंग छोड़ दे। निश्चित तौर पर ट्राई जंक्शन है। इसी बात का विवाद था कि अगर कोई समझौता इसे लेकर के होना है तो तीनों पक्षों को लेकर के होना है। निश्चित तौर पर मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि किसी भी कीमत पर भारत ने अपनी संप्रभुता पर इस हद तक कॉम्प्रोमाइज, माफ कीजिएगा, नहीं किया होगा कि इस जगह पर चाइना पेट्रोलिंग करेगी लेकिन भारत पेट्रोलिंग नहीं करेगा। मुझे लगता है कि जो जैसा मैंने आपको कुछ देर पहले कहा कि हमें भी सरकार के टॉप सोर्सेज की तरफ से जानकारी दी गई कि देखिए आपसी सहमति से हुआ है, सिर्फ एक की जीत नहीं है। चीन और भारत दोनों में आपस में समझौता हुआ है कि पहले तो फोर्सेज वापस लें और उसके बाद ये जानकारी आना कि वहां की पेट्रोलिंग होती रहेगी, तो निश्चित तौर पर भारत भी अपनी तरफ से पेट्रोलिंग करेगा। और ये एक म्यूचुअल समझौता भी है भूटान के साथ। भारत उस अग्रीमेंट से पीछे नहीं हट सकता। अगर चीन इस तरह की शैतानी दोबारा से करने की कोशिश करता है तो भारत फिर से भूटान अगर चाहे तो भारत मदद करने के लिए border को लांग करके भूटानी सेना की मदद के लिए वहां पर जा सकता है। पेट्रोलिंग अगर होगी तो मुझे लगता है दोनों तरफ से होगी, इसकी जानकारी कुछ देर में जरूर आ जाएगी। लेकिन यह जरूर है कि चीन अपनी तरफ से स्पष्ट कर रहा है कि चीन उस इलाके की पेट्रोलिंग जारी रखेगा।
जी
लेकिन बड़ी बात रोमाना फोकस करने की यह है कि एक बड़ी स्ट्रैटेजिक जीत दोनों ही देशों की है कि जब एक अचानक कई दशकों बाद लग रहा था कि जब border पे दोनों देशों के बीच एक गोली तक नहीं चली थी, कहीं ये बात युद्ध तक ना आ जाए या सीमित युद्ध तक ना आ जाए, कम से कम उसको डिफ्यूज करने में दोनों देश कामयाब रहे।
जी बिल्कुल, ये तो बड़ी जीत है ही कि बिना युद्ध के जो डोकलाम के अंदर गतिरोध बना हुआ था उसे हल करने में बड़ी कामयाबी यहाँ पर मिली है, जिस वजह से हम कह भी रहे हैं कि ये कूटनीति के लिहाज से भारत को बड़ी सफलता मिली है। ऐसे में देखिए अभी भी इंतजार जो है वो चीन की तरफ से औपचारिक बयान का किया जा रहा है। फिलहाल सीधे आपको लिए चलते हैं न्यूज रूम। नेहा इस वक्त हमारे साथ है। नेहा।
रोमाना, जैसा कि हम लगातार अपने दर्शकों को बता रहे हैं, 16 जून से ये विवाद शुरू हुआ था और उसके बाद से काफी कुछ कहा गया चीन की तरफ से, जिसका भारत ने जवाब दिया। ये देखिए, भारत की तरफ से ये कहा गया दोनों देशों की सेना को हटना होगा डोकलाम से। चीन ने कहा कि भारत की सेना पीछे हट गई है। ये जो ताजा घटनाक्रम है उसमें भारत की तरफ से लगातार जो स्टैंड था कि दोनों देशों की सेना हटे, और चीन ने कहा है कि भारत ने जो अपने ट्रूप्स डोकलाम की तरफ भेजे थे उन्हें विड्रॉ कर लिया है। अब भारत की तो यह हमेशा से कोशिश रही है कि भारत और चीन दोनों अपनी सेना को हटाएं। इससे कूटनीतिक सफलता कहा जा रहा है कि इस स्टैंड को मान लिया गया है। चीन के आधिकारिक बयान का इंतजार है, लेकिन इस बीच जो प्रतिक्रियाएं आई हैं रॉयटर्स इंडिया के हवाले से या पीपल्स डेली चाइना के हवाले से, उस उसमें यह साफ तौर पे कहा जा रहा है कि भारत ने अपने सैनिक हटा लिए हैं, चीन की सेना पेट्रोलिंग करेगी, लेकिन लगातार हमें इंतजार है चीन की तरफ से औपचारिक प्रतिक्रिया का।
ये है एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।